नमस्कार दोस्तों, लक्ष्य Prakash में आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल में byju's एप्लीकेशन को आप कैसे यूज़ कर सकते हो। तो गाइज़ अगर आप भी जानना चाहते हो तो इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक ज़रूर देखना। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक करके अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लेना। तो चलिए फ्रेंड्स आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ अगर आप भी जानना चाहते हो कि byju's एप्लीकेशन को कैसे यूज़ करते हैं तो सबसे पहले गाइज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि byju's जो है इंडिया के लार्जेस्ट जो है लर्निंग प्लेटफॉर्म है, जहाँ पर आप ऑनलाइन जो है स्टडी कर सकते हो। ऑनलाइन क्लासेस आपको जो है byju's एप्लीकेशन पर देखने को मिल जाते हैं, जहाँ पर आप जो है क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्थ, इसके अलावा यहाँ पर और भी जो है कंपटीशन एग्जाम की तैयारी भी यहाँ पर आप कर सकते हो, जैसे आईएएस है, कैट है, इसके अलावा और भी जो है कंपटीशन एग्जाम की तैयारी यहाँ पर इस एप्लीकेशन पर आप कर सकते हो। तो अगर आपको नहीं पता कि इस पर आईडी कैसे बनाते हैं, इसको कैसे यूज़ करते हैं, किस तरीके से आपको कोर्सेज बाय करने हैं, तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले प्ले स्टोर से आपको byju's एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है और अगर आपने डाउनलोड कर लिया है तो सिंपली आपको इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, जिस भी नंबर पर आप जो है अपना अकाउंट क्रिएट करना चाहते हो। तो यहाँ पर मोबाइल नंबर डालने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है और इसके बाद गाइस आपके मोबाइल नंबर पर यहाँ पर ओटीपी आएगा और ओटीपी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका जो है ओटीपी ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा ओटीपी यहाँ पर ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो चुका है। इसके बाद गाइस आपका जो है एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर गाइस मैंने जो है ऑलरेडी यहाँ पर byju's पर अपना जो है आईडी पहले से क्रिएट करके रखा है, लेकिन गाइस अगर आपको नहीं पता है कि byju's पर हम अपना अकाउंट कैसे बनाते हैं तो सिंपली गाइस आपको करना क्या है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने उस वीडियो के लिंक डाल दिए, उस वीडियो को देख करके आप जो है byju's पर अपना अकाउंट बना सकते हो, जो है रजिस्टर आप कर सकते हो। और जैसे ही दोस्तों यहाँ पर आप अकाउंट बनाओगे इसके बाद कुछ इस तरीके से आपको जो इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पर इस एप्लीकेशन पर आप जो है क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक आपको क्लासेस मिल जाती है। आप जिस भी क्लास में पढ़ते हो यहाँ पर आपको अपनी क्लास सेलेक्ट कर लेनी है। इसके अलावा यहाँ पर अगर आप किसी अदर कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करो तो वो भी यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हो। आप जब भी अकाउंट बनाओगे वहाँ पर आपको सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। और अगर आपको नहीं पता कि अकाउंट कैसे बनाए तो सबसे पहले आपको जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो वीडियो है उसको देख करके अकाउंट बना लेना और अकाउंट बनाने के बाद यहाँ पर आपको इस वीडियो को कंटिन्यू करना है। तो यहाँ पर अगर आपने अकाउंट बना करके रखा है तो इस तरीके से आपको इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने जो है अपनी नाइन्थ क्लास सेलेक्ट करी थी, तो यहाँ पर नाइन्थ क्लास के जितने भी सब्जेक्ट रहते हैं वो यहाँ पर आपको शो हो जा रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने जो नाइन्थ क्लास सेलेक्ट करी है तो यहाँ पर नाइन्थ के सब्जेक्ट शो हो रहे हैं। अगर आप कोई अदर जो है क्लासेस ज्वाइन करोगे, जो भी जिस भी क्लास में पढ़ रहे हो आप उस क्लास को सेलेक्ट करोगे तो आपकी क्लास में आपके जिस जो भी क्लास होगी आपकी क्लास के सभी जो है सब्जेक्ट आपको शो हो जाएंगे।
तो यहाँ पर सबसे पहले मैं ऊपर की ओर थ्री लाइन पर क्लिक करता हूँ। इसके बाद आप देख सकते हो नाइन्थ ग्रेड मैंने सेलेक्ट करा है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर प्रोफाइल शो हो जाएगी और यहाँ पर आप व्यू डिटेल पर क्लिक करके अपनी प्रोफाइल को यहाँ पर आप एडिट कर सकते हो। आप जो है यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी, एड्रेस वगैरह सब कुछ आपको जो है शो हो जाता है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर यहाँ से बैक आने के बाद यहाँ पर आपको होम स्क्रीन पर सारे आपको कोर्सेज़ मिल जाते हैं। सब्जेक्ट में यहाँ पर आपके जितने भी कोर्सेज़ है, जितने भी आपके जो है सब्जेक्ट है वो सभी सब्जेक्ट आपको मिल जाते हैं। जैसे मैथमेटिक्स है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, हिस्ट्री है। यहाँ पर मैंने नाइन्थ का सेलेक्ट कराया तो नाइन्थ के जितने भी सब्जेक्ट है वो सभी यहाँ पर शो करे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर नीचे की ओर आने के बाद यहाँ पर आपको जो है लाइव क्लासेस आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपको ऑनलाइन क्लासेस का नीचे की ओर ऑप्शन मिल रहा है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे, इसके बाद गाइस यहाँ पर आपने जो भी क्लास सेलेक्ट करी है उस क्लास में जो भी लाइव क्लासेस चल रही होगी यहाँ पर आपको जो है लाइव क्लासेस देखने को मिल जाती है। तो फिलहाल गाइस मैंने जो है आज ही अकाउंट बनाया, तो यहाँ पर अभी जो है लाइव क्लासेस नहीं चल रही है। यहाँ पर कल सुबह जो है यहाँ पर नौ बजे के आसपास जो है लाइव क्लासेस होगी, तो वो यहाँ पर मैं जो है ज्वाइन कर पाऊँगा। तो यहाँ जो मैंने ऑलरेडी बुक कर ली है, तो यहाँ पर ये जो है आप देख सकते हो आपको लाइव क्लासेस देखने को मिल जाएगी। जो भी आपकी लाइव क्लासेस कंप्लीट हुई होगी वो कंप्लीट पर आपको मिल जाएगी। फॉर you में आपकी लाइव क्लासेस आपको शो हो जाएगी। तो यहाँ पर अपनी क्लास पर क्लिक करने के बाद आपको जो है ज्वाइन का ऑप्शन मिल जाता है या फिर बुक का ऑप्शन मिल जाता है। तो आपको इस पर क्लिक करके जो अपनी लाइव क्लासेस को यहाँ से आप बुक कर सकते हो। और इसके बाद आपको अपनी क्लासेस का टाइमिंग भी आपको शो हो जाता है। तो यहाँ पर आप जो भी क्लास बुक करना चाहते हो यहाँ से आप बुक कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर फिजिक्स वाले इस वाले क्लास पर क्लिक करता हूँ और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो क्लास का टाइमिंग भी आपको शो हो जाता है, किस टाइम पर ये क्लास स्टार्ट होगी वो यहाँ पर आप देख सकते हो और यहाँ से आप क्लास को ज्वाइन कर सकते हो। इसके बाद गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर ट्यूशन सेंटर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको और भी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। इसके अलावा सेल्फ स्टडी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपने सब्जेक्ट के वीडियोस आपको मिल जाते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो सब्जेक्ट में आपको बहुत सारी सब्जेक्ट मिल जाती है। यहाँ पर आपकी जो भी सब्जेक्ट रहेगी वो आपको शो हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर माय होम पर यानी कि यहाँ पर होम ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर सब्जेक्ट में आपके जितने भी सब्जेक्ट है वो सभी सब्जेक्ट आपको मिल जाते हैं। और यहाँ पर अगर आप पढ़ना चाहते हो तो जैसे मैं फिजिक्स पर क्लिक करता हूँ और फिजिक्स के जितने भी चैप्टर हैं उन चैप्टर के वीडियोस आपको तो है देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मोशन ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उन सभी के वीडियोस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, जिन्हें आप वीडियो देख करके जो है यहाँ पर आप पढ़ सकते हो। यहाँ पर ऑलरेडी वीडियो रिकॉर्ड करके ऑलरेडी यहाँ पर जो है सेव किए हुए हैं, तो यहाँ पर आप जो है वीडियो देख करके स्टडी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं किसी वीडियो को यहाँ पर प्ले कर लेता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो आपको जो है अलग अलग चैप्टर के आपको जो है वीडियोज़ मिल जाते हैं।
यहाँ से आप वीडियो देख करके जो है स्टडी कर सकते हो। लेकिन गाइस यहाँ पर लाइव क्लासेस भी ज्वाइन होती है तो लाइव क्लासेस भी आप ज्वाइन कर सकते हो। ये सारे रिकॉर्डेड वीडियो तो यहाँ पर आप देख सकते हो। और यहाँ पर कुछ इस तरीके से जो है आप अपने मोबाइल में byju's एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो और byju's app को यूज़ करके आप जो है ऑनलाइन आप जो है स्टडी कर सकते हो यहाँ। और इसके बाद गाइस यहाँ पर थ्री लाइन ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको और भी बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। जैसे गाइस byju's क्लासेस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर भी आपको जो है लाइव क्लासेस का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हो लर्निंग एनालिसिस, इसके अलावा यहाँ पर नोटिफिकेशन बैज, पेरेंट्स कंट्रोल और इसके बाद गाइस यहाँ पर नीचे की ओर आप देख सकते हो आपको जो है सब्सक्राइब नाउ का ऑप्शन मिल रहा है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो अपने आपने जो भी क्लास सेलेक्ट करी है उस क्लास की जो है ऑनलाइन जो भी कोर्सेज रहेंगे उनकी जो फीस रहेगी वो भी यहाँ पर आपको शो हो जाती है। इसके अलावा कॉन्टेक्ट अस पर क्लिक करके आप जो है बात करके भी यहाँ पर फीस के बारे में डिटेल ले सकते हो। और इसके बाद गाइस अगर आपको byju's में कोई दिक्कत आती है, कोई प्रॉब्लम आती है तो कॉल नाउ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप byju's काउंसलर से बात करके अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो इस तरीके से आप byju's पर जो है आप अपनी आईडी बना सकते हो और इस तरीके से आप byju's एप्लीकेशन को आप अपने मोबाइल में यूज़ कर सकते हो। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर इस एप्लीकेशन को यूज़ करके आपको जो क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्व के सभी कोर्सेज मिल जाते हैं, सभी क्लासेस मिल जाती है। आप क्लासेस को ज्वाइन करके आप जिस भी क्लास में पढ़ते हो यहाँ पर उस क्लास को सेलेक्ट करके आप जो है ऑनलाइन यहाँ पर आप स्टडी कर सकते हो। तो गाइज़ कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना।